लासे उठानी पड़नी इससे ज़्यादा क्या होगा? मैंने यूएने को भी लेटर लिखा है यहां की सरकार से कोई मांग नहीं करूँगा क्योंकि वो तो करार है तो गर्या मंत्री जी ने ये जो गर्या यूद्वा देश में क्यों नहीं रोका? क्यों चात्ते करवाई? हजारों वीडियो है पुलिस के लोग दंगए से भी ज़्यादा बलवान हो गए अवाज आ रही है कहां तक आ रही है जरह बताएंगे? इससे आ रही है क्या फाइदा फिरसका? जैबीम यह उसको नीचे कर दीजे उसको मौसब अच्छा है ना? और इस मौसब में आपके होसले भी देखने लाएगा वह सारे जिम्मदार साथी यहां मौजूद है मुझे साथी कामरेड का मैसिज आया कि हम मार्च निकाल रहे है और फिर अपनी बात भी रखेंगे जंतर मंतरम पे जाके यह राव लिला ग्राउंट जहां फाइनल होगा तो हमने का ठीक है कुछ लोग तो जिंदा है कुछ लोग तो हैं जो अपनी बात को कह पा रहे है और बाबा साहब ने यही समझाया था कि अन्याय करने वाले से अन्याय सहने वाला ज्यादा दोसी होता है तो अभी मेरा कोर्स भाई यह बोल रहा था कि सब्द कहां से लाएं वो क्या बोलें क्या बाशन दे सच में कुछ नहीं है बोलने को लाचार नजर आ रहे है ऐसा देश नहीं मांगा था हम लोगों ने ऐसे देश के लिए आजादी के लड़ाई नहीं लड़ी गई थी जिसमें आदमी आदमी के खून का प्यासा हो जाए मैं बस अपने कुछ दिली जज़बात आप से शेयर करूँगा आज कुछ नहीं है बोलने को आंदोलन क्यों जरूरी है इतियास बनते हैं और याद रखे जाते हैं और आपका इतियास आपका वर्तमान आपका भविश्य से आने वाली पीडिया जब उसे पढ़ती है उस जज़बे को उस संगर्ष को महसूल करती है तो अपने अंदर एक संकल्प लेती है और इसी भावनाओं के साथ कुछ लोग लड़े थे अंग्रेजों के खिलाब और यह जो समाजिक परिवर्तन आर्थिक परिवर्तन वैवस्ता परिवर्तन का एक संकल्प लेके बाबा साथ अंबेड कर गुरुनानक देव संस्योमिन सत्कुर अवदाची महराज भगवान वालमी की महराज पैरियार साथ जोतिबा पूले साथ डोक्टर फ्रीदी माँ फातिमा सेख बिर्सा मुंडा गुरुनारान स्वामी संदगार के जी महराज मानने वार साथ स्री काशी राम कलंबे समय तक संगर्ष करते रहे डेमोक्रेसी है और ये सुनने में बड़ा अच्छा लग रहा है हम बोल नहीं सकते हैं हम अंदोला नहीं कर सकते हैं हम सडक पर नहीं आ सकते हैं हम आजादी से घूम नहीं सकते हैं हम अन्या एत्ताचार के खिलाब बोल नहीं सकते हैं तो डेमोक्रेसी का मतलब कहां बनता है जिस सविधान को मैंने पढ़ा जो बाबा साम अंबेड कर ने पूरे देश के लिए एक व्यक्ति को बराबर के धिकार देने के लिखा वो तो नहीं चल रहा है मुल्क में अगर वो है तो उसमे जो पुलिस की जिम्मेदार थी दिल्ली में क्यों नहीं निवाई गई अगर वो है तो गर्या मंत्री जी ने ये जो गर्या युद्वा देश में क्यों नहीं रोका क्यों जात्ते करवाई हजारों वीडियो है पुलिस के लोग दंगई से भी ज़्यादा बल्वान हो गए पत्थर मार रहे है अभी रिपोर्ट्स आएगी किसकी बुलिट से मरें लोग और बुलिट से मरने वाले लोग कौन है मैं भी देखना चाहूँगा कब चर्चाए होंगी कब बहस होगी सबको पता दंगई किसने करा मैंने करा हो तो मुझे गिर्पतार करो अगर इस मर्च में कोई और बेटा उसने करा तो गिर्पतार करो और अगर तुम्हारे लोगों ने करा हो सरकार के लोगों तो उन्हें गिर्पतार करकर दिखाओ और नहीं गिर्पतार कर सकते तो कम से कम जूट पहलाना तो बंद करवाओ कि हम नहीं जानते हैं कि ये सर्जेंट क्यों हुआ कि हम नहीं जानते हैं कि आंदोलन का विरोत आप पे देखा नहीं जा रहा है कि हम नहीं जानते हैं कि कस्मीर से लेके कन्या कुमारी तक C.A. N.P.R. NRC के खिलाब लोग साखपर हैं क्या हम नहीं जानते हैं कि छल, शाम, दाम, दंड, भेद लगाकर आप हमेशा ही करते आएं, क्या हम नहीं जानते हैं, कि किस सड्यंत्र के थुरू, 24 तारीक को दिल्ली जलाई गई हैं, हम सब जानते हैं, मैं गया था भी लखनाओ, मिनट हुए होंगी जगे लखनाओ में, बहुत सारे पुलिस के साथ ही आते हैं, हमारी गाड़ियों में आके बैट जाते हैं, और लेके जाते हैं गैस हाउस और गैस हाउस जाकर कोई जगा नहीं गेट, बातरूम बैक साइट बाहर की तरफ कोई जगा नहीं छोड़ते जहां पुलिस के लोग ना तो पूछें बात क्या है आप बाहर लिख लोगे तो law and order खराब हो जाएगा कमाल है यार दंगाई खुले आम घूमते हैं वो पीस मार्च निकालते हैं उनके साथ protection घूमती है यहां नहीं पता कोई सरफिर आके गोली चला देगा हमें नहीं पता कि किस से law and order खराब होगा बै आपको सलाम करता हूँ कि इतनी कठिन परिस्तितियों में इतने शोषण के बाद और इस आईजेक पूरी कमेटी को मैं सलाम करता हूँ कि आप लोग घर से बाहर निकले हैं और पूरी दुनिया को जैसे साइन बाग की दादियों से पूरी दुनिया सीख ले रही है वैसे ही आपको भी याद रखा जाएगा मैं बार बार जिकर करता हूँ कि जलते घर को देखने वाले फूस का चप्पर आपका है और आग के पीछे तेज हवा है आगे मुकद्दर आपका है उसके कतल पे मैं भी चुप था मेरा नमबर अब आया मेरे कतल पे आप भी चुपो अगला नमबर आपका है ये मुल्क को बचाने की लड़ाई ये इस मुल्क की एकता को संजो कर रखने की लड़ाई जीतेंगे तो जरूर लेकिन बड़ी सच्चाई और इमानदारी और जिम्मेदारी से मैं कह रहा हूँ कि जीत का सुरे देखने के लिए कौन को लोग रहेंगे ये नहीं बता है लेकिन याद रखे जो लोग रहेंगे वो लिखेंगे उनकी कलम फिर चलेगी क्योंकि बाबा साब ने कहा था कि एक हजार तलवार और एक कलम और जब ये कलम चलेगी और आने वाली पीडिया पढ़ेंगी कि जब कुछ लोग चंद लोग मिलकर इस देश को जला रहे थे इस देश को तोड़ रहे थे तो कुछ ऐसे भी परवाने थे कुछ ऐसे भी सिभाई थे जो इस मुल्क को बचाने के लिए हर कीमत में कुर्बानी देने को तयार थे अब मैं सरकार से एक दर्खास करूँगा मीडिया के लोगों से ज़्यादा अमीद हैं हमें आपकी कलम चलती है बहुत है मेरी सरकार से एक दर्खास है हम बुल्क को बरबाद होते नहीं देख पा रहे हैं आप एक कोई ना कानूर मनाईए जिसमें इस मुल्क में सरकार के खिलाब लटने वाले लगों के शरीर का के कत्रा अलग अलग किया जाए और उसको इस में देश की मिट्टी में सामिल कर दिया जाए क्योंकि जब यह मुल्क बर्बाद करने के लिए सारी ताक्ते लगी है तो हम यह तै करके आएं कि अब कुर्बानी अब बलिदान देने का समय है अब पीछे नहीं हटा जाएगा तो सरकार को इना कानून बना दे फासी से भी बड़ा एक कानून बनाए इन लोगों के लिए जो अपने मुल्क को बचाने के लिए लड़ रहे है और जगा निश्चित करें काले पानी से भी ज़्यदा दूर एक जगा निश्चित करें जो बच जाए उन्हें वहां रखा जाए लेकिन याद रखना जब अंग्रेज चंद अंग्रेज और उनके कुछ चाटुकार इस देश को परबाद करने पे इस देश को गुलाम बना कर राज करने पे तुले थे तब इस देश की बड़ी जंता तो सो रही थी फिर इतियास दो रहा जाएगा इतियास के पन्ने वो खून से लिखे गए करांतिकारियों के वो माफी नामों से नहीं लिखे रहे साब एक करांतिकारी का माफी नामा नहीं है उसमें उसमें हमारे करांतिकारियों का खून है और वो खून हमें ताकत देता है अभी उमर कह रहे थे और सुचेतक गामरेट भी हमारी कह रहे थी बोलें आप मीडिया के लोग चला रहे हैं तो अब कपिल मिश्रा, अबे मिश्रा, अबे क्या नाम है वर्मा परवेश वर्मा, अन्राग ठाकूर, उत्तर पदेश के मुख्य मंतरी, योगी जी, गाय बेवस्लीश से अब कुछ और लोग हैं, जिनको कहा है कि इन्होंने भड़का है इस मुल्क को बचाने के लिए अगर अंदोलन करना, सड़क पराना, आवाज देना, इकटे होना जब तक ये लड़ाई जीती नहीं जाती, और ये भी सही बताएगा कि हम लोग जीत रहे हैं, हम लोग जीत रहे हैं, विचारों के सामने अब बंदू के लाई गई हैं, स्वागत है आप लोग, मैं ये भी जानता हूँ, कि सरकार पे बहुत सारी ताक्ते हैं, लेकिन ये भ जोरी और अपने मुल्क को बचाने के पर ती जो ताकत हम लोगों में हैं, उससे बड़ी भी कोई ताकत नहीं है, और अब ये युवाओं पर है, जिम्मेदारी मैं बहुज़न मूवमेंट में काम करता हूँ, लेकिन ये मुलिक को बचाने की लड़ाई हैं, मैं सब से कहना चाहता हूँ हम यूवा कोरी किताब है जो लिखा जाएगा वो आने वाली पीडिया याद करेंगी अब आप तैह करें कि इस मुल्क को भरबाद होने को होते वे देखना है या फिर ऐलान करना है कि बहुत हुआ हम यूविश्चियों में हैं हम कॉलिज में हैं हम गाव में हैं हम शहर में हम कस्वों में हैं हम देश में हम परदेश में और हम वा हैं जहां आगड़े सरकार के पास है कि एक देश में सबसे ज़्यादा यूवा है और मैं सलाम करता हूँ उन बेहनों को कि जो ना पुलिस की लाटी से डरती है ना गौली से डरती है ना मुकदमों से डरती है और सबसे आगे रहती है अब जिम्मेदारी बनती है कि युवा घर से बार निकले और एलान करें सरकार के खिलाप कि जब गोरों को यहां से भागना पढ़ा था तो यह जो गोरों के चाटुकार है यह कितने जल्दी यहां से जाते हैं इसकी कमाने में समान नहीं पड़ेगी यहां कि आईज़र कमेटी को बहुत बहुत धन्यवाद इस मंच पर उपरस्ति सबी लोगों को धन्यवाद इतना ही है मिलिए एक चुट हो जाईए हाथ पकड़ एक दूस रगे और बचा लिजए मुल्क को यह साजी साधर, साजी विराधर, साजी नागरिक्ता यह कागजों में अच्छी नहीं लग रही है यह जमीन पर भी आने चाहिए अगर यह कागजों पर रहेगी तो पता है क्या होगा फिर खौने को कुछ बचेगा नहीं और बचा भी नहीं लासे उठानी पड़ रहे हैं इससे ज़्यादा क्या होगा मैंने युएन्यों को भी लेटर लिखा है यहां की सरकार से कोई मांग नहीं करूँगा क्योंकि वो तो करार है जो कर रहा है उससे उमीद नहीं की जा सकती कि वो बचाएगा उमीद है कि बाहर के लोग सुनेंगे और नहीं सुनेंगे तो फिर इस देश की जन्ता तो तयार है क्योंकि मुर्दा लोग मिशन नहीं चलाते और जिन्दा लोग उरकने नहीं नहीं एते मुझे सुनने के लिए बहुत बहुत शुक्रिया